नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल सिभा उनलाइन क्लासिस में दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं आज भारत का गड़तंतर दिवस मनाए गया यह भारत का 71 गड़तंतर दिवस था तो इस मौके पर दोस्तो कुछ पदम अवार्ड की घोशना की वाले हैं तो इस वीडियो में हम इसी बारे में डिसकस करेंगे उनके मैं नाम लेकर आया हूँ आपके लिए सभी के जिनके लिए यह अबाड दिये गए हैं तो दोस्तो यहां पर आप देख सकते हैं केंदर सरकार ने गरतंतर दुबस के अफसर पर दिये जाने वाले पदम बिभुसनड अबार मिलेंगे 7 पदम भुसनड 16 और पदम सरी 118 वाड तो पदम भुसनड और पदम बिभुसनड की तो मैं साथ और 16 सभी लोगों की लिश्ट लेकर आया हूँ देकिन पदम सरी में दोस्तों 118 हैं तो 118 के लिए कोई बताने का फैदा भी नहीं दा क्योंक दले कर आया हूं तो चलिए दोस्तों जानते यह आवार्ड किसकी मिले हैं डिटे ले कि नंबर मदद यहां पर हम बात कर रहे हैं दोσतो यह Πादम दोसन अवार्ड की तो पदम नंबर बन पे हैं दोस्तों अरुन जेटली इनके लिए मरणों प्रांथ यह अवार्ड से सम्मानित किया गया है इनके लिए पदम विभूसर अवार्ड लोग सेवा के छेतर में दिया गया है यह दिली राजिकर रहने वाले थे नेक्स्ट है जोर्ज फर्नांडीस इनके मुक्यवाज हैं इनके लिए पदम विभूसर अवार्ड खेल के छेतर में दिया गया है और यह मड़पूर राज की रहने वाली हैं सुसमा सुराज के लिए आप सभी जानते होंगे यह बीजेपी की बरिश नेता थी हाल ही में इनका नेधन हुआ है तो इनके लिए पदम लोगसेवा की छेतर में दिया गया है और सबसे दिल्चस बात यह है कि अनुरिद जगरनाथ भारत के रहने वाल नहीं है दोस्तों यह मौरिसस के रहने वाले हैं और मौरिसस के यह पूर प्रदान मंत्री रह चुके हैं तो यह थे पांच लोगों की नाम अभी हम दो बांदे जो और बची उनके नाम भी जान लेते हैं जिनके लिए पदम विभूसर्ड अवार्द दिया गया है नमबर 6 पे आते हैं दोस्तो चनुलाल मिस्र चनुलाल मिस्र के लिए ये अवार्ड कला के छेत्रम दिया गया है और ये यूपी के रहने वाले थे नेक्स्ट आते हैं बिस्वेश तीर्थकर स्वामी जी बिस्वेश तीयतकर स्वामी जी के लिए भी ये अवार्ड मनोप्रांट मिला है दोस्तो ये अन्य और अध्यात्म के छेतर में इनको ये अवार्ड दिया गया है ये भी करनाटक के रहने वाले हैं तो ये थी दोस्तो उन साथ लोगों की सूची जिनके लिए दोजार बीज में पदम भी भूसनर अवार्ड से समयनित किया गया है नेक्स्ट आता है दोस्तो अभी हम बात करेंगे जैसा कि आप देख सकते हैं इस्क्रीन पर उपर पदम भूसनर 2020 बिलिंग हो रहा है तो ये जो नाम दिये गया है 16 व्यक्तियों के इनके लिए 2020 में पदम भूसनर अवार्ड से समयनित किया गया है नमबर बन पर आते हैं दोस्तो पीबी सिंधू इनके लिए ये अवार्ड खेल के छेतर में दिया गया है और ये तेलंगाने राजगीर रहने वाली है नमबर दो पे आते हैं मनोहर पारिकर इनके लिए ये अवार्ड मर्णो प्रांत दिया गया है ये गोवा के पूर मुख्यमंत्री रह चुके हैं और जब इनका निधन वादा तब ये गोवा के मुख्यमंत्री थे तो इनके लिए भी ये अवार्ड लोगसेवा के छेतर में दिया गया है दोस्तो नमबर तीन पर आते हैं सायद मुझमल अली इनके लिए ये अवार्ड लोगसेवा के छेतर में दिया गया है ये बंगलादेश के रहने वाले हैं दोस्तों और ये बंगलादेश के पूर्व सच्चेव रह चुके हैं मतलब पूर्व विदेश सच्चेव नमबर फोर पे आता है अजोई चक्रवर्ती, अजोई चक्रवर्ती के लिए ये अवार्ड कला के छेतर में दिया गया है और ये पस्चिम बंगाल के रहने वाले हैं नमबर पांच पे आता है दोस्तों आनंद महंद्रा, आनंद महंद्रा के लिए ये आवाड पदम भुसडवाड ब्यापार और उद्दोक के छेतर में दिया गया है, ये महरास्टर के रहने वाले हैं नंबर चे पर आते हैं दुस्तो ए मुम्ताज अली मुम्ताज अली के लिए अवार अन्य और अध्यात्म के छेतर में दिया गया है। चेरी के रहने वाले हैं नमबर नाइन पे हैं बाल किस्म दोसी बाल किस्म दोसी के लिए दोस्तों यह वर्ड अन्य अवलिक बस्तुकला के लिए दिया गया है यह गुजरात के रहने वाले हैं नमबर दस पे हैं किश्रा मलाल जगलनाथ तो किश्रा मलाल जगलनाथ के लिए यह वार्ड समाज सेवा के छेतर में दिया गया है और यह तमिल नाइडू राजिकर रहने वाले हैं नमबर 11 पर हैं ब्याडू स्रीनवास ब्याडू स्रीनवास के लिए दोस्तों यह वार्ड ब्यापार और उद्धोग के लिए दिया गया है ये तमिल नाडू के रहने वाले है तो दोस्तो नमबर बारा पे आते हैं SC जमीर SC जमीर के लिए पदम भुषड अवार्ड लोग सेवा के छेतर में दिया गया है और ये नागालेंड राजी के रहने वाले है नमबर तेरा पा आता है अनिल प्रकास जोसी अनिल प्रकास जोसी के लिए ये अवार्ड पदम भुषड अवार्ड समाज सेवा के छेतर में दिया गया है और ये उत्तरा खंड के रहने वाले है नमबर फोटीन पा आता है दोस्तो तेरसंग लेडोल तेरसंग लेडोल के लिए अवार्ड चिकत्सा के छेतर में दिया गया है और ये लड्डाक राज के रहने वाले है मतलब लड्डाक अभी भारत के जम्मू कसमेर से अलग होकर हाल ही में केंडर सासित प्रदेश बना एं तो ये लड्डाक के रहने वाले है नमबर 15 पर है दोस्तो नीलकंट रामा कृष्णन मेनन इनके लिए अवार्ड मर्णो परांत मिला है इनका हाली में देहान दो गया था है इनको ये अवार्ड लोग सेवा के छेतर में दिया गया है और ये केरल राज के रहने वाले है नमबर 16 पे और लास्ट पदम भुष्ण अवार्ड जाता है दोस्तो जगदी सेट के लिए ये अवार्ड साहित और सिख्छा के छेतर में दिया गया है ये भारती मुलकी ब्यक्ति हैं और इस समय अमेरिका में रह रह रहे हैं तो दोस्तो यहां पर मैंने आपके लिए पदम भुष्ण के साथ और पदम भुष्ण क सुला ब्यक्तियों के नाम के किस छेत्र में उनको यह अबाड मिला है और वो किस राजी से बिलॉंग करते हैं उनकी लिस्ट पूरी बता दी है दोस्तों तो आप से मैं रुक्ष्ट करूंगा दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आज हो तो वीडियो को लाइक जरू क कर दें और अगर आपके लिए कुछ पूंचना हो या कुछ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो को जयाता से शेर करो यार और अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी तरह से लेकर आते रहता हूं जो कि आपके एक्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा मेहतुपूर्ट कोस्टेंस होते हैं तो चलिए दोस्तों अभी जान लेते हैं हम पदमश्री अवार्ड के बारे में तो पदमश्री अवार्ड 2020 है जो उस्तों जो वो 118 लोगों के दिया गया है तो मैंने केबल 6 लोगों के नाम दिये हैं जो की बहुत ही जादे इंवर्डेंट और जानिमानी हस्तिया हैं बाकि अगर आप देखना चाहते हैं तो आपके लिए मैं उसकी PDF डिस्क्रिप्शिन में दे दूँगा कि किस-किस लोगों के लिए 118 पदमश्री अवार्ड दिय गया है तो सबसे पहले नंबर पर आप देख सकते हैं जहीर खान जहीर खान भारती क्रिकेट टीम के एक फास्ट बॉलर रह चुके हैं तो यह इनके लिए पदमस्री अवार्ड खेल के छेतर में दिया गया है यह महराष्टर राजिकर रहने वाले हैं नंबर सेकंड पर आत नंबर चार पर आते हैं सुधिर जैन के लिए पदमसरी अवार्ड 2020 में जो मिला है वो बिग्यान के छेतर में दिया गया है यह गुजरत राजिकर रहने वाले हैं नंबर पांच पर आते हैं दोस्तों अधनाम सामी अधनाम साबी के लिए तो आप सभी जानते होंगी यह ब भी यह वाड कला के छेतर में दिया गया है और यह भी महराश्टर के रहने वाले हैं तो दोस्तों 118 मैंसे मैंने आपको के लिए चेलेओं के नाम बता हैं जो कि बहुत ज्यादा खास हस्तियां है तो दोस्तों कैसी लगी आपको यह वीडियो मुझे कमेंट करके जरू बता है एक नई वीडियो को साथ में तब तक के लिए नमस्कार जैहिन जैभारत